हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूँ आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। दो साल से आप लगातार CET exam date का इंतज़ार कर रहे हैं और मुख्यमंत्री साहब ने घोषणा करी थी पाँच छः नवंबर को आपको सीईटी का जो एग्ज़ाम हो ले लिया जाएगा। तो अब फिर नो ऑफिशियल नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आया है। चेयरमैन पहले कुछ कहते थे तो अब चेयरमैन साहब ने क्या कहा है, पाँच छः नवंबर को सीईटी एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, ताज़ा खबर आई है। यदि आप जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और यदि आपने अभी तक चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो SCRIBE कर लीजिए ताकि आपको सही समय पर सही इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और दोस्तों, आप सभी के लिए एक धमाकेदार अपडेट ये भी है कि KTDT quiz इक्यावन हज़ार होने जा रहा है, जिसमें हम आपको कैश प्राइज़ देंगे। ऑफलाइन ये प्रतियोगिता होगी 22 अक्टूबर को रेड स्क्वायर मार्केट हिसार में कैरियर पावर नाम की एकेडमी है, कोचिंग सेंटर है, वहाँ पर ये टेस्ट हम लेने वाले हैं। तो आप इस टेस्ट में रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं अपना, सौ रुपये फीस लगेगी। उसी दिन पेपर लिया जाएगा, उसी दिन रिजल्ट आएगा, उसी दिन इनाम डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। Knowledge TV desi taau के द्वारा ये करवाई जा रही है प्रतियोगिता आप सभी के लिए, ताकि आपको मोटिवेशन मिल सके। और इसमें कैरियर पावर और एनपीएच ये दोनों हमें स्पॉन्सर कर रहे हैं, हमारी सहायता कर रहे हैं, तो इनका भी धन्यवाद। और रजिस्ट्रेशन आप KTDT ऐप से कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब देख लेते हैं सीईटी परीक्षा के बारे में ताज़ा अपडेट क्या आई है और कहाँ से आई है। तो <clears throat> देखिए, चेयरमैन साहब पहले ये कह रहे थे कि एक महीना पहले आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा और पंद्रह दिन पहले आपको एडमिट कार्ड देखने को मिलेंगे। ठीक है, मुख्यमंत्री साहब ने विधानसभा में अनाउंसमेंट करी थी कि पाँच छः नवंबर को आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। तो अभी कल परसों ही दोस्तों जो श्वेता मैडम है वो HSSC चेयरमैन सबसे मिल के आई है, बहुत सारे विषयों के ऊपर बात करी है उन्होंने। तो उन्होंने CET exam date के ऊपर भी अपना प्रश्न रखा था। तो चेयरमैन साहब ने ये कहा है कि पाँच छः नवंबर को सीईटी का एग्ज़ाम सौ प्रतिशत लिया जाएगा। क्या कहा जी? सीईटी का एग्ज़ाम सौ प्रतिशत लिया जाएगा। और उन्होंने कहा कि जो एनटीए ना, वो अभी दो दो महीने पहले अपने कार्यक्रम कार्यक्रम नहीं करती, वो एग्ज़ाम डेट से आठ दिन पहले ही क्या करती है, एग्ज़ाम सेंटरों से बात करती है। और दोस्तों, जो एडमिट कार्ड आने की बात कही गई है वो एग्ज़ाम से चार दिन पहले एडमिट कार्ड डालने की बात अब कही गई है।
एग्ज़ाम डेट का जो नोटिस आएगा वो एक सप्ताह पहले आएगा, ऐसा उन्होंने कहा है। हाँ जी, तो अभी भी चेयरमैन साहब दोस्तों अपनी बातों पे अटल है कि पाँच छः नवंबर को हम एग्ज़ाम लेंगे। मुख्यमंत्री साहब की जो बात उन्होंने कही है विधानसभा में, उसको झूठा नहीं होने देंगे। तो दोस्तों अब होगा या नहीं होगा ये तो भाई अपने को पाँच छः को ही पता चलेगा। बाकी ये हरियाणा है, यहाँ पे सब कुछ संभव है। जो चीज़ प्रतीत नहीं होती वो हो जाती है दोस्तों, ठीक है ना। जो चीज़ प्रतीत नहीं होती वो भी हो जाती है, बस सरकार के चाहने और ना चाहने पे डिपेंड करता है। तो चेयरमैन साहब ने अब यही कहा है कि पाँच छः नवंबर को एग्ज़ाम आपका हंड्रेड परसेंट लिया जाएगा, उसके बाद में और सवाल ही क्लोज हो जाते हैं। तो ये ताज़ा खबर आई है आप सभी के लिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा ये सुनकर कि पाँच छः नवंबर को आपका एग्ज़ाम होने जा रहा है। और हम उससे पहले ही बाईस अक्टूबर को आपके लिए प्रतियोगिता का आयोजन कर रहे हैं, जिसमें पहला प्राइज़ इक्यावन हज़ार, दूसरा प्राइज़ इक्कीस हज़ार, तीसरा प्राइज़ ग्यारह हज़ार, चौथा प्राइज़ ग्यारह बच्चों को ग्यारह सौ ग्यारह सौ रुपये, फिर सौ बच्चों CET का जो रिकॉर्डेड बैच है नौ सौ निन्यानवे वाला वो दिया जाएगा, फिर सौ बच्चों को जो KTDT की बुक है वो दी जाएगी। ठीक है, बाईस अक्टूबर को एग्ज़ाम है, ग्यारह बजे से लेकर साढ़े बारह बजे के बीच में। कैरियर पावर एकेडमी है रेड स्क्वायर मार्केट हिसार में, वहाँ पे आपको पेपर देने आना है। रजिस्ट्रेशन चार्ज सौ रुपये है। Registration K T D T online education app से होता है। धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।